डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। शनि और Brihaspati ज्योतिष में सबसे महत्वपूर्ण ग्रह अगर ये कहा जाए तो इसमें कुछ भी गलती नहीं होगी। जहां Brihaspati एक और धर्म के अधिपति हैं, भाग्य के अधिपति हैं, सुख वैभव के अधिपति हैं, वहीं शनिदेव कर्म के अधिपति हैं। दोनों का मिलन अपने आप में कर्म धर्माधिपति योग बनाता है, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में जहां Brihaspati एक और भाग्य स्थान के स्वामी हैं, वहीं शनिदेव कर्म स्थान के स्वामी हैं। जब भी इन दोनों की या तो युति होती है या ये दोनों मिलकर किसी एक घर को दृष्ट करते हैं, यानी कि उस पर दृष्टि रखते हैं, तो वो घर एक्टिवेट हो जाता है। इंग्लिश में इसको कहते हैं Double Transit Aspect. जब भी शनिदेव और Brihaspati गोचर में या तो साथ में होकर किसी घर पर इफेक्ट डालते हैं या अलग-अलग होकर उनकी दृष्टि किसी एक घर पर पड़ती है, तो उसको Double Transit Aspect कहते हैं और हाउस एक्टिवेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसी तरह से अभी जब Brihaspati जी का राशि परिवर्तन हुआ 20 नवंबर के आसपास और अगले साल अप्रैल तक Brihaspati जी कुंभ राशि में ही रहेंगे और शनिदेव मकर राशि में रहेंगे। अप्रैल में दोनों ही राशि परिवर्तन करेंगे, तो तब तक तुला यानी कि लिब्रा राशि पर दोनों की दृष्टि रहेगी। जहां Brihaspati की नवी यानी कि नाइन्थ दृष्टि रहेगी सेवेंथ हाउस पर, और वहीं पर शनिदेव की 10वीं दृष्टि रहेगी तुला राशि पर। अब तुला राशि आपकी कुंडली में कौन सा भाव ग्रहण करती है उसके हिसाब से आपको देखना पड़ेगा कि ये आने वाले चार महीने, चार साढ़े चार महीने आपको किस चीज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है और आपके कौन से काम बन सकते हैं, किस में आपको ज़्यादा प्रयास करना है। तो शुरू करते हैं इस Double Transit के इफेक्ट का क्या प्रभाव रहेगा बारह लग्न या बारह राशियों पर। यह राशिफल प्रमुखतः लग्न पर आधारित होगा, पर आप अपनी जन्म राशि से भी इसको देख सकते हैं, जैसा हर बार बताता हूं, क्योंकि एक सामान्य विश्लेषण हो। सबसे पहले बात करते हैं मेष की यानी कि एरीज की। Brihaspati की नवी दृष्टि और Shani Dev की दसवीं दृष्टि मिलाकर आपके सातवें घर पर यानी कि तुला राशि पर पड़ रही है। बाकी चीज़ों के बारे में बात नहीं करेंगे, यहाँ पर सिर्फ उस हाउस के बारे में बात करूंगा मैं जिस पे ये Double Transit का इफेक्ट हो रहा है और क्या इसके प्रभाव हो सकते हैं, क्योंकि आपका सातवां घर एक्टिवेट हो रहा है। सबसे पहली बात, विवाह संबंधित कोई भी अड़चने आ रही थी तो वो दूर हो सकती हैं। जिनकी शादी बहुत समय से टल रही थी, अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा था, रिश्ता मिल रहा था तो कहीं ना कहीं पे बात अटक जाती थी, जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके घर वाले स्वीकृति नहीं दे रहे, ये सब चीज़ें इस आने वाले चार से साढ़े चार महीने में निपटा लें, उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी, क्योंकि आगे जाके शायद ये जो Double Transit का इफेक्ट है वो दोबारा नहीं आएगा। कुछ समय के लिए Brihaspati वक्री होंगे, लेकिन ये जो चार से साढ़े चार महीने हैं, वैवाहिक संबंधित कुछ भी प्रॉब्लम आ रही थी, बात अटक रही थी, उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चार महीने साढ़े चार महीने हैं। जो भी काम विवाह से संबंधित अटके हुए थे वो सारे पूरे हो सकते हैं यदि एफर्ट्स आप अच्छे लगाएंगे तो। जो लोग बाहर जाना चाहते थे, देश से बाहर किसी भी काम से, बिजनेस से, जॉब के लिए, स्टडी के लिए भी, उनके लिए भी ये आने वाले चार से साढ़े चार महीने बहुत अच्छे रहने वाले हैं। आपको ज़रूर कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए आने वाले चार से साढ़े चार महीने बहुत अच्छे रहेंगे। आपके बिजनेस को एक नई राह और एक नई दिशा मिल सकती है। इसीलिए जितने एफर्ट्स आप यूजुअली करते हैं अपने बिजनेस में, उससे ज़्यादा एफर्ट्स करना आप शुरू कर देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आपकी पब्लिक इमेज भी बहुत अच्छी हो सकती है। आपकी गुडविल पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में भी बहुत अच्छी हो सकती है। तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। साथ ही में स्वास्थ्य की बात करूं तो यदि आपको किडनी संबंधित कोई भी रोग है और आप उसको टाले जा रहे हैं बहुत टाइम से, अगर डॉक्टर ने बोला कि भाई डायलिसिस तक बात पहुंच गई है, आपको कराना शुरू कर देना चाहिए, लेकिन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं कोई कोई देसी इलाज कर लूँ, आयुर्वेद कर लूँ, ठीक है, वो सब भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन अगर डॉक्टर ने बोल दिया है कि भाई किडनी संबंधित कोई मेजर इशू है तो उसको लाइटली मत लीजिए, वरना आने वाले समय में आप ही पर भारी पड़ेगा। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ राशि की तरफ या लग्न की तरफ।
Brihaspati जी और Shani Dev दोनों मिलाकर दृष्टि डालेंगे आपके छठे घर पर। Brihaspati जी की नाइन्थ दृष्टि यानी कि नवी दृष्टि रहेगी और Shani Dev की दसवीं दृष्टि। रोग रिपु ऋण का भाव है छठा भाव। आपके कई रोग जो आपको बहुत समय से तंग कर रहे थे उससे आपको बहुत हद तक राहत मिलेगी। कई गुणा आप रिकवरी कर पाएंगे इस आने वाले चार साढ़े चार महीने में, लेकिन आपको साथ के साथ डॉक्टर से राय लेते हुए चलना है। आपके ऊपर कोई ऋण था, आपने किसी से पैसा लिया हुआ था, वो भी आप बहुत हद तक चुकाने में सक्षम हो जाएंगे या एटलीस्ट एक पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ेंगे। आपके कोई कोर्ट केसेस चल रहे थे तो उसमें भी बहुत हद तक सुधार आएगा, मतलब कि एक पॉजिटिव डायरेक्शन में आपके कोर्ट केसेस जाएंगे। और मैं यही कहूँगा कि जितना जल्दी हो सकता है उनको सुलझा लें, क्योंकि ये चार साढ़े चार महीने बहुत पॉजिटिव हैं आपके लिए कोर्ट केसेस से संबंधित। आपके दुश्मन, आपके शत्रु कोई भी हो, वो भी आपको हानि नहीं पहुंचा पाएंगे, लेकिन थोड़ा सा सावधान आपको रहना है क्योंकि ये हाउस एक्टिवेट हो रहा है, ये दुश्मनों का हाउस है, तो आपके दुश्मन थोड़ा बहुत प्रयास ज़रूर करेंगे आपको कुछ हानि पहुंचाने की। आपके अपने रिश्तेदारों से संबंध थोड़े बिगड़ सकते हैं। अगर ऐसा ऐसी कोई नौबत आती है जहां आपको लगता है कि हाँ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो अपने आप को उस सिचुएशन से अगर विड्रॉ कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि Shani Dev यहाँ पे दृष्टि डाल रहे हैं, तो यदि किसी को तंग किया था, किसी को पिछले कुछ समय में तंग किया था आपने, कुछ बुरा किसी के साथ किया था, तो उसके बुरे रिजल्ट पाने के लिए भी आप तैयार हो जाइए। किसी से क्रूरता करी थी, किसी को बुरा कुछ आपने किसी के साथ किया था, तो उसके बुरे रिजल्ट भी आपको मिल सकते हैं। अगर ओवरऑल सेहत की बात करूं तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स अगर आपको हैं तो उनको लाइटली मत लीजिएगा। आयुर्वेद के हिसाब से कम से कम 90 से 95% बीमारियां पेट से शुरू होती हैं और हम लोग बहुत लाइटली ले लेते हैं इन चीज़ों को। एसिडिटी, अपचन, बीमारियों की शुरुआत यहीं से होती है। तो यदि आपको डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स बहुत समय से हो रहे हैं तो उसका प्रॉपर इलाज कराइए, प्रॉपर डाइटिशियन ढूंढिए कोई जो आपको आपकी डाइट ठीक करवाए, और यदि कुछ मेडिसिनल प्रॉब्लम है तो कोई दवाई खाकर या कहीं से इलाज कराकर उससे छुटकारा पाने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। अब चलते हैं Gemini यानी कि Mithun राशि की तरफ। <clears throat> अब चलते हैं Gemini यानी कि Mithun की तरफ। आपके लिए Brihaspati और शनिदेव मिलकर पांचवें घर पर दृष्टि डालेंगे। शनिदेव की दसवीं दृष्टि और Brihaspati जी की नवी दृष्टि। पांचवा घर सबसे पहले तो संतान प्राप्ति का होता है, तो जिन दंपत्ति को शिशु संबंधित प्रॉब्लम्स आ रही थी उनके लिए चार से साढ़े चार महीने बहुत अच्छे हैं, क्योंकि शनिदेव अष्टम स्थान में बैठकर दृष्टि करेंगे तो आपको अचानक से कोई नई राह मिल सकती है, कोई नई अपॉर्चुनिटी दिख सकती है। तो संतान संबंधित प्रॉब्लम यदि आ रही थी तो उससे संबंधित कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आपको मिल सकती है। हो सकता है थोड़ा डॉक्टर या फिर मेडिकल इंटरवेंशन की ज़रूरत पड़े आपको, लेकिन इन चार से साढ़े चार साढ़े चार महीने में यदि ट्राई करेंगे तो बहुत हद तक आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। दूसरा, आपकी क्रिएटिव थिंकिंग बहुत अच्छी रहने वाली है। अपने क्रिएटिव आइडियाज़ के दम पर बहुत अच्छे रिजल्ट आप हासिल कर सकते हैं, व्यक्तिगत ज़िंदगी हो या प्रोफेशनल लाइफ हो। आपके पिताजी से आपको कुछ ना कुछ लाभ प्राप्त होगा, उनको अपनी निजी ज़िंदगी में कुछ लाभ प्राप्त होगा, उनका भाग्य काफ़ी उज्जवल रहेगा। आपके लिए स्पेशली करियर में कुछ बहुत अच्छी नई अपॉर्चुनिटीज़ अचानक से आ सकती हैं। जो इंजीनियरिंग फील्ड से रिलेटेड है स्पेशली उनके लिए ये आने वाले चार चार से साढ़े चार महीने बहुत अच्छे रहने वाले हैं। अपने करियर में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस आप कर सकते हैं। राइटिंग, पब्लिशिंग आदि का काम यदि स्टार्ट करना चाहते थे, या कई लोग होते हैं जिनके मन में होता है कि कुछ लिखें, कोई आर्टिकल, कोई बुक, कोई ब्लॉग, तो उसके लिए भी ये चार से साढ़े चार महीने बहुत उपयुक्त समय रहेगा। सेहत की यदि बात करें तो यदि आपको हृदय संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो उसको लाइटली आपने बिल्कुल भी नहीं लेना, वरना आने वाले समय में बहुत महंगा पड़ जाएगा। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आपके लिए शनिदेव और Brihaspati मिलकर आपके चौथे घर को दृष्ट करेंगे। शनिदेव की दसवीं दृष्टि, Brihaspati जी की नवी दृष्टि। चौथा घर सुख स्थान है, तो आपके सुख में वृद्धि होगी, अच्छी हर तरफ से न्यूज़ आएगी, करियर में प्रोग्रेस करने के लिए बहुत अच्छा समय है। ओवरऑल काफ़ी सेटिस्फाइड और खुश फील करेंगे आप इन आने वाले चार से साढ़े चार महीनों में। अब ऑब्वियसली बड़ा टाइम है तो कभी-कभी तो, क्योंकि वैसे भी कर्क राशि के जातक थोड़े ओवर इमोशनल होते हैं, तो कभी-कभी हो जाता है, शॉर्ट टर्म एंग्जाइटी डिप्रेशन में जा सकते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो काफ़ी सुखद समय दिख रहा है। आपकी माता जी को भी धन लाभ हो सकता है, आपके पिताजी को भी धन लाभ हो सकता है।
घर में भी खुशियां रहेंगी, घर में खुशियों वाला माहौल रहेगा, घर से दरिद्रता जाएगी, खुशियां आएंगी, लक्ष्मी माता भी आते हुए दिख रही है आपके घर में। करियर या जॉब की बात करें तो सैलरी इंक्रीज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। यदि <clears throat> कहीं पे प्रॉपर्टी लेना चाहते थे, कहीं पे घर खरीदना चाहते थे, तो उसके लिए भी ये समय सबसे उपयुक्त रहेगा। साथ ही में बात करें, यदि बिजनेस करते हैं, स्पेशली रियल एस्टेट से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं, कंस्ट्रक्शन से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं, इंटीरियर डिज़ाइनिंग से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं या इंटीरियर डिज़ाइनिंग से जुड़ा कुछ जॉब भी करते हैं, तो आपके लिए आने वाले चार से साढ़े चार महीने बहुत अच्छे हैं। सेहत की बात करें, यदि हृदय संबंधित प्रॉब्लम है, चेस्ट संबंधित कोई प्रॉब्लम है, कफ रोग बहुत ज़्यादा तंग कर रहे हैं, तो एक बार किसी चिकित्सक की या किसी चिकित्सक से परामर्श आप ले लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। किसी डॉक्टर से एडवाइस ले लीजिएगा। आप चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए Brihaspati और शनिदेव दोनों मिलकर तीसरे घर को दृष्ट करेंगे। शनिदेव की दसवीं और Brihaspati जी की नाइन्थ यानी कि नवी दृष्टि रहेगी। सबसे पहले तो काफ़ी पराक्रमी रहेंगे, काफ़ी साहसी रहेंगे, काफ़ी साहसपूर्ण निर्णय ले पाएंगे आने वाले चार से साढ़े चार महीने में। लेकिन आपको काफ़ी यात्राएं भी करनी पड़ेंगी, भले ही छोटी यात्रा हो या लंबी यात्रा, यात्राओं के काफ़ी योग बनेंगे आने वाले चार से साढ़े चार महीने में, लेकिन उनमें से मोस्टली यात्राएं फलदायक होंगी आपके लिए। भाई बहन से संबंध थोड़े सुधरेंगे यदि प्रॉब्लम्स आ रही थी, लेकिन प्रॉपर्टी को लेकर इनहेरिटेंस वाली जो प्रॉपर्टी होती है, विरासत में जो मिलती है, उसको लेकर आपके अपने भाई बहनों से संबंध बिगड़ सकते हैं। बहुत बड़ा इशू भी हो सकता है यदि कुंडली में ऑलरेडी दशा थोड़ी ऐसी चल रही है तो, तो इस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। बिजनेस के लिए अच्छा समय है, बिजनेस में भाग्य आपका पूरा साथ देगा। इन चार से साढ़े चार महीने में बिजनेस में जितने भी एफर्ट्स डालेंगे उससे कई गुना ज़्यादा आपको रिजल्ट मिल सकता है। बिजनेस के लिए बहुत अच्छा समय है, लेकिन जॉब करते हैं तो थोड़ी तकलीफ़ें आ सकती हैं। कोई जानबूझकर आपके लिए कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की आ, कोशिश कर सकता है। अपने परिश्रम में बिल्कुल भी कमी मत लाइएगा। जितना मैंने पहले भी बताया, मेहनत करेंगे इन चार से साढ़े चार महीने में, उसका फल आपको कई गुना ज़्यादा मिलेगा। अपनी हॉबीज़ पर आपको ध्यान देना है। अपनी हॉबीज़ को सीरियसली लेना शुरू कर दीजिए।
क्योंकि उससे आगे चलकर आप उसको आगे चलकर आप एक इनकम का सोर्स भी बना सकते हैं। तो थोड़ा अपने हॉबीज़ को सीरियसली लेना शुरू कर दीजिए। स्वास्थ्य की बात करें तो गले से संबंधित रोग काफ़ी तंग करेंगे आपको। थायराइड की प्रॉब्लम भी काफ़ी सता सकती है। चलते हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आपके लिए Brihaspati और शनिदेव मिलकर दूसरे घर को दृष्ट करेंगे। Brihaspati जी की नवी दृष्टि और शनिदेव की दसवीं दृष्टि। सबसे पहले तो धन आगमन का या धन आगमन के लिए बहुत उपयुक्त समय रहेगा ये चार से साढ़े चार महीने। पैसे से रिलेटेड कई आपकी परेशानियां दूर होती हुई दिख रही हैं। अटका हुआ पैसा आएगा, इनकम के सोर्सेस बढ़ेंगे, आपकी फैमिली इनकम भी बढ़ेगी, मतलब कि सिर्फ आपके लिए वृद्धि नहीं होगी, आपके घर के सदस्यों की भी इनकम बढ़ेगी। घर में खुशियों का माहौल रहेगा। <clears throat> आपके फैमिली की ओवरऑल गुडविल भी, मतलब कि जो आपके फैमिली की पब्लिक इमेज है, जो रुतबा जो रुतबा होता है फैमिली का, वो पब्लिक सर्कल में बढ़ेगा। तो सब अच्छा दिख रहा है। बिजनेस करते हैं तो थोड़ा अनिश्चितता का समय आ सकता है कभी-कभी, इसलिए कोई बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आपको नहीं करनी। धर्म के प्रति आपकी आस्था काफ़ी बढ़ेगी, लेकिन जो विरासत में प्रॉपर्टी मिलती है उसको लेकर कहीं पे कुछ पेपर रिलेटेड, कुछ डॉक्यूमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ सकती है। मिल जाएगा आपको जो भी मिलना है, लेकिन कुछ समय के लिए अड़चने आएंगी। कोई साइन कुछ गलत हो गया, डॉक्यूमेंटेशन गलत हो गया, आ, कुछ अटेस्ट करना है उसमें उसके किसी की परमिशन चाहिए, मतलब कि डॉक्यूमेंटेशन से जुड़ा कोई प्रॉब्लम आपको आ सकती है। जो प्रॉपर्टी आपको मिलनी चाहिए थी उसमें थोड़ा डिले होगा। खाने पीने से रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं, कम्युनिकेशन का कुछ भी काम करते हैं, तो आने वाला समय बहुत अच्छा रहने वाला है। हेल्थ की बात करूं तो दांतों से संबंधित कुछ प्रॉब्लम बहुत समय से टाल रहे थे। डेंटिस्ट के पास जाना अच्छा नहीं लगता, कई लोगों को नहीं लगता, मुझे भी ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, लेकिन जाना पड़ता है। तो डेंटिस्ट का चक्कर अगर बहुत समय से टाल रहे थे तो एक बार जाके अपने सारे दांतों की क्लीनिंग वगैरह करा लीजिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई टूथ डिके हो रहा है, कहीं पे कीड़ा लगा हुआ है, तो उसको करा लीजिएगा, वरना आगे आने वाले समय में वो चीज़ और गंभीर हो जाएगी और जहाँ पे हज़ार का खर्चा होना था शायद वहाँ पे कल को पंद्रह हज़ार का खर्चा हो जाए। आंखों से संबंधित प्रॉब्लम्स को भी थोड़ा सीरियसली लीजिएगा। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। Brihaspati जी और शनिदेव दोनों मिलकर आपके लग्न को ही देखेंगे। Brihaspati जी की नाइन्थ एस्पेक्ट और शनिदेव की दसवीं एस्पेक्ट या फिर दृष्टि।
लग्न पर दोनों की दृष्टि पड़ रही है, यानी कि लग्न भाव एक्टिवेट हो रहा है। आप देखेंगे आपकी ज़िंदगी के कई रुके हुए काम बनना शुरू हो जाएंगे इन आने वाले कुछ महीनों में। कई काम जो आप सोच रहे थे कि अब हो ही नहीं सकते, भूल जाओ, अचानक से उनसे संबंधित कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है, क्योंकि लग्न एक्टिवेट हो रहा है। लग्न कुंडली का बीज होता है, जब वो हाउस एक्टिवेट होता है तो कई चीज़ें अपने आप बनना शुरू हो जाती हैं। वो भले ही पैसा हो, मान सम्मान हो, व्यक्तिगत ज़िंदगी में हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो, कई चीज़ें आपकी पटरी पर आना शुरू हो जाएंगी। लेकिन खर्चे आपके बढ़ेंगे, अचानक से आपके खर्चे बढ़ना शुरू हो जाएंगे। आपकी पब्लिक इमेज अच्छी होगी, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, प्रोफेशनल लाइफ हो, व्यक्तिगत ज़िंदगी हो, गुडविल अच्छी होगी। तो ओवरऑल ये चार से साढ़े चार महीने अच्छे हैं। जितने एफर्ट्स लगाएंगे उसमें बहुत अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। अगर सेहत की बात करें तो ओवरऑल ठीक रहेगा, लेकिन नसों से संबंधित प्रॉब्लम बहुत तंग कर सकती है, और जिनको डायबिटीज़ है या लिवर संबंधित कोई प्रॉब्लम है, खास ध्यान देने की ज़रूरत है। अब चलते हैं वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की तरफ। आपके लिए Brihaspati और शनिदेव दोनों मिलकर बारहवें घर को देखेंगे। Brihaspati जी की नवी दृष्टि, शनिदेव की दसवीं दृष्टि। खर्चों में थोड़ा इजाफा होगा, लेकिन व्यर्थ के खर्चे नहीं होंगे। हो सकता है कहीं इन्वेस्टमेंट कर दें, या जहाँ पे भी खर्चे होंगे वो वही खर्चे होंगे जो ज़रूरी होंगे, लेकिन थोड़ा इजाफा ज़रूर होगा। सेहत थोड़ी बिगड़ सकती है, सेहत का आपको बहुत ध्यान देना है। किसी का कर्जा था आपके ऊपर, उसको चुकाने में बहुत हद तक कामयाब आप हो जाएंगे। कोई ऋण था आपके ऊपर, बहुत हद तक चुका देंगे। अगर सेहत की बात करूं पर्टिकुलरली, बाद में भी आएंगे उस पर, लेकिन आपकी नींद बहुत डिस्टर्ब रहेगी, जिसके कारण आपके व्यक्तिगत ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। सेहत मैं बाद में बताता हूँ, लेकिन पहले ही मेरे मस्तिष्क में इसलिए आया क्योंकि इस समय में आपकी जब नींद डिस्टर्ब रहेगी वो सीरियस भी हो सकती है। कई लोग नींद पूरी किए बिना ही ड्राइव ड्राइव करने लग जाते हैं, काम पे जाते हैं सुबह, और उनका एक्सीडेंट हो जाता है। तो इसको ईजीली मत लीजिएगा कि हाँ भाई नींद नहीं आ रही तो मैं देख लूँगा। अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम आती है तो किसी डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लीजिएगा। वैवाहिक जीवन में थोड़ी उथल पुथल आ सकती है, झगड़े काफ़ी हो सकते हैं। ऑलरेडी दशा अगर ख़राब चल रही है कुंडली में तो बात काफ़ी बिगड़ सकती है। जिनके ऊपर क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं उनके लिए अच्छा समय नहीं है। अगर एकदम आर्ग्यूमेंट स्टेज हो चुकी है पूरी और बस सिर्फ निर्णय आने वाला है तो थोड़ा बच के रहिएगा, क्योंकि शायद निर्णय आपके खिलाफ आ सकता है। पब्लिक इमेज को थोड़ी सी हानि पहुंच सकती है।
कहीं पे आपका मान सम्मान में कमी आ सकती है। तो बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा ये चार से साढ़े चार महीने, लेकिन फिर भी ठीक है, क्योंकि Brihaspati की दृष्टि है तो बहुत हद तक बचा लेंगे, लेकिन थोड़ा संभल के रहना पड़ेगा। जो लोग बाहर से रिलेटेड कोई काम करते हैं, एज अ कंसल्टेशन का कोई काम करते हैं, एज अ कंसल्टेंट कोई काम करते हैं, एज अ थर्ड मैन काम करते हैं जिसमें उनकी कमीशन होती है, उनके लिए समय अच्छा रहेगा, पैसा कमा सकते हैं। सेहत की बात करें तो जैसा मैंने बताया, नींद से संबंधित बहुत प्रॉब्लम रहेगी, पैरों से संबंधित प्रॉब्लम रहेगी, कफ रोग भी आपको बहुत तंग करेंगे। जिनको अस्थमा आदि है उनको खास ध्यान देने की जरूरत है। अब चलते हैं धनु या सेजिटेरियस की तरफ। आपके लिए Brihaspati और शनिदेव मिलकर ग्यारहवें भाव को देखेंगे। ग्यारहवें भाव पे दृष्टि अच्छी है क्योंकि लाभ स्थान है। Brihaspati जी की नाइन्थ या नवी दृष्टि और शनिदेव की दसवीं दृष्टि। लाभ में वृद्धि होगी, पैसों का लाभ भी हो सकता है और किसी तरह का लाभ भी हो सकता है। करियर के लिए बहुत अच्छा समय है, करियर में धन लाभ जरूर होगा, बिजनेस में भाग्य साथ देगा, बिजनेस में भी लाभ जरूर होगा। जिनकी शादी से संबंधित बात अटक रही थी, लड़के वाले नहीं मान रहे थे, लड़की वाले नहीं मान रहे थे, कोई मानता था तो कोई रूठ जाता था, एंगेजमेंट की डेट नहीं फिक्स हो पाती थी, शादी कहाँ करेंगे कैसे करेंगे ये चीज़ें फिक्स नहीं हो पाती थी, जो अड़चने आ रही थी शादी से संबंधित बहुत हद तक दूर हो जाएंगी। भाई बहन से संबंध सुधरेंगे, लेकिन यदि उस संबंध में पैसों की बात आती है तो संबंध बिगड़ेंगे। यानी कि व्यक्तिगत संबंध है आपके नॉर्मली तो ठीक है, लेकिन अगर साथ में काम करते हैं, पैसे का लेन देन है, तब देखिएगा ये आने वाले चार से साढ़े चार महीने बहुत भारी रहने वाले हैं, क्योंकि पैसों को लेकर, काम को लेकर बहुत बहस होगी भाई बहन से। कोई प्रॉपर्टी संबंधित इशू चल रहा था वो थोड़ा तंग और करेगा। ओवरऑल अच्छा है, करियर के हिसाब से बहुत अच्छा है। अगर सेहत की बात करूं तो कानों से संबंधित कोई प्रॉब्लम, या यही समझ लीजिए ईएनटी जो होता है, ईयर नोज थ्रोट, उन सबसे संबंधित कोई प्रॉब्लम आपको तंग कर सकती है। साथ ही में लोअर बॉडी में काफ़ी दर्द रहेगी। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ या लग्न की तरफ। आपके लिए Brihaspati जी और शनिदेव मिलकर दसवें घर को देखेंगे। Brihaspati जी की नवी दृष्टि, शनिदेव की दसवीं दृष्टि। तो सबसे पहले तो आपके करियर के लिए बहुत अच्छा समय है, बिजनेस के लिए भी अच्छा समय है, बिजनेस करते हैं तो भी, लेकिन जॉब करते हैं तो पर्टिकुलरली बहुत अच्छा समय है।
जो लोग जॉब चेंज करना चाह रहे थे उनको अच्छी जॉब मिल सकती है। जो लोग प्रमोशन चाह रहे थे उनके लिए भी बहुत अच्छा समय है। तो ये अप्रैल तक का समय करियर से रिलेटेड बहुत अच्छा है। मान सम्मान में वृद्धि होगी, सिर्फ प्रोफेशनल लाइफ में नहीं, ओवरऑल भी, क्योंकि दसवां भाव लग्न के बाद सबसे स्ट्रॉन्ग केंद्र होता है, सबसे महत्वपूर्ण केंद्र होता है। तो मान सम्मान में वृद्धि होगी व्यक्तिगत जिंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में। ओवरऑल आपकी लाइफ अग्रसर रहेगी, आगे बढ़ने के लिए तत्पर रहेगी। आगे बढ़ेंगे आप अपने लाइफ के हर एस्पेक्ट में। घर से संबंधित भी कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। घर में खुशियों का प्रवास होगा, खुशियां आएंगी, दरिद्रता दूर जाएगी। तो ओवरऑल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है ये चार से साढ़े चार महीने का समय, क्योंकि दोनों की दृष्टि आपके दसवें घर पे है। सेहत की बात करूं तो लोअर बैक में दर्द रहेगी, चेस्ट संबंधित रोग भी काफ़ी तंग करेंगे। चेस्ट संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो उसको लाइटली मत लीजिए। अब चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ की तरफ। आपके लिए बृहस्पति जी और शनिदेव मिलकर नवे घर को देखेंगे। बृहस्पति जी की नाइन्थ एस्पेक्ट और शनिदेव की दसवीं दृष्टि। भाग्य स्थान है नवा घर, तो भाग्य में वृद्धि हंड्रेड परसेंट होगी। आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा, कई रुके हुए काम बनना शुरू हो जाएंगे। बहुत अच्छा समय है आपके लिए, भाग्य में वृद्धि जरूर होगी। धर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी और यदि आप धार्मिक रहते हैं, धर्म में विश्वास करते हैं, अपने इष्ट में विश्वास करते हैं, इन चार से साढ़े चार महीने में आप यकीन मानिए आपके कई काम अपने आप बनने शुरू हो जाएंगे। यात्रा आपको काफ़ी करनी पड़ सकती है, लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। किसी धार्मिक स्थल पर जाने की बहुत समय से विचार कर रहे थे तो वो भी आपका सपना पूरा हो सकता है। कई लोग होते हैं चार धाम की यात्रा करनी है, केदारनाथ जाना है, रामेश्वरम जाना है, कहीं और जाना है, तो उनका वो जो तीर्थ यात्रा पे जाने का सपना था वो इन चार से साढ़े चार महीने में पूरा हो सकता है। भाग्य आपका बहुत साथ देगा, जैसे बताया। पिताजी से धन लाभ हो सकता है। जहाँ काम करते हैं वहाँ पर अपने सीनियर से संबंध सुधरेंगे। ओवरऑल आपके लिए यह जो Double Transit का इफेक्ट है वो बहुत अच्छा रहने वाला है। सेहत की बात करें तो जोड़ों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी, घुटनों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी, नसों से संबंधित भी कुछ प्रॉब्लम तंग कर सकती है, स्पेशली लोअर बॉडी में। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आपके लिए बृहस्पति जी और शनिदेव मिलकर आठवें घर को दृष्ट कर रहे हैं। आठवां घर अनिश्चितताओं का घर होता है, तो थोड़ी अनिश्चितता जिंदगी में रहेगी, थोड़ा तनाव रहेगा। चार से साढ़े चार महीने थोड़ा तनावपूर्ण स्थिति रहेगी, संघर्ष रहेगा। लेकिन ये जो संघर्ष आप इस समय में करेंगे, आने वाले समय में उसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
क्योंकि बृहस्पति जी की स्पेशल दृष्टि है यहाँ पर, यानी कि नवी दृष्टि, और क्योंकि बृहस्पति जी आपके लग्न के स्वामी हैं और विपरीत राजयोग बना रहे हैं, इसीलिए वो जो संघर्ष है उसमें कहीं ना कहीं से आपको पॉजिटिविटी ज़रूर मिलेगी। थोड़ा तनावपूर्ण समय रहेगा, लेकिन धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा। उसके बारे में बताऊंगा क्योंकि कि क्यों मीन लग्न या राशियों के लिए आने वाला समय अच्छा रहने वाला है, वीडियो बनाने वाला हूँ उस पर मैं। लेकिन यही समझिए कि हाँ, ये जो समय है ये बहुत इंपॉर्टेंट समय है आपके लिए। कोई रुका हुआ धन था आपका, कोई रुकी हुई भू संपदा यानी कि प्रॉपर्टी थी, जिसके आपको चांसेस ही नहीं लग रहे थे कि भाई अब वो पैसा नहीं आने वाला, वो प्रॉपर्टी नहीं मिलने वाली, उसको एक नई डायरेक्शन मिलेगी। आप देखेंगे परिस्थितियां ही विपरीत हो गई, कोई ऐसा रिजल्ट आएगा कि आपको लगेगा कि हाँ भाई अब कुछ बात बन सकती है। तो थोड़ा तनावपूर्ण समय ज़रूर रहेगा, थोड़ा तनावपूर्ण भी इसलिए क्योंकि आप चिंता थोड़ा ज़्यादा करेंगे, क्योंकि अनिश्चितता रहेगी चीज़ों में। जब अनिश्चितता रहेगी तो एंग्जाइटी बढ़ेगी, एंग्जाइटी बढ़ेगी तो तनाव होगा ही। तो मैं यही कहूँगा कि थोड़ा तनाव को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, ईश्वर की भक्ति कीजिए, जिस भी इष्ट को मानते हैं उनकी पूजा कीजिए, भोलेनाथ की पूजा कीजिए, दुर्गा माता की पूजा कीजिए, किसी दस महाविद्याओं में से भी किसी की पूजा कर सकते हैं अगर चाहें तो, बगलामुखी जी की पूजा कर सकते हैं, उससे विश्वास बढ़ेगा। सेहत की बात करें तो कोई इन्फेक्शन आपको तंग कर सकता है, कफ रोग बहुत तंग करेंगे। साथ ही में सेहत थोड़ी फिजिकल हेल्थ आपका बहुत साथ नहीं देने वाली, तो यही कहूँगा कि फिजिकल हेल्थ पे थोड़ा कंसंट्रेट करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो ये था बृहस्पति और शनिदेव के Double Transit, या कहिए जो उनका एक ही राशि पर एस्पेक्ट पड़ रहा है, दृष्टि पड़ रही है, उसका क्या प्रभाव रहेगा आपके लग्न या राशि पर। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।